हेलो फ्रेंद्स एंड वेलकम तो माई चैनल नॉलेज क्लाउट एपिसोड फोर और फ्रेंद्स आज हम डिस्कुस करेंगे शॉट ट्रिक्स रिप्रोड़क्शन चैप्टर की जैसे हम लोग पिछले वीडियो में चार वर्ड में केमिकल नेचर ऑफ हॉर्मोन्स याद कर लिए थे वैसी ही इस वीडियो में आप याद कर लेंगे एक वर्ड में पूरे पाथवे ऑफ इस पम को एक सिक्वेंस में और साथ ही एक वर्ड में आप याद कर लेंगे सारे हॉर जी हाँ इससे आप याद कर लेंगे पूरे pathway of sperm को तो चलिए देखते हैं कैसे याद करेंगे हम तो friends Steve के S से होगा सेमेनी फिरस टुब्यूल, T से रिलेट करेंगे रेटी टेस्टिस, E से वासा इफ्रेंशिया, फिर E से इपिडाइडाडेमस, V से वासा डिफ्रेंस और लास्ट में E से एजैकुलेटरी डक्त तो friends pathway of sperm का sequence order हो जाएगा सेमेनी फिरस टुब्यूल, रेटी टेस्टिस, वासा इफ्रेंशिया, इपिडाइडाडेमस, वासा डिफ्रेंस और इजैकुलेटरी डक्त तो friends एक छोटे से वर्ड से हम याद कर लिएए पूरे pathway of sperm को और अगला वर्ड वो है जो आप सभी ने सुना है, वो वर्ड है mammal बट इसकी spilling अलग है रियल वाले mammal से तो friends इस वर्ड से हम याद कर लेंगे इनसी आर्टी के reproduction chapter के figure 3.4 को पूरे sequence में तो friends mammal वर्ड से आप ऐसे relate करेंगे कि M से memory gland जो की सारे mammals की characteristic feature है A से alveoli, M से memory duct, A से ampoula और last में L से lactiferous duct तो friends है न कितना simple एक छोटे से वर्ड से हमने याद कर लिया पूरे memory gland के path system को और friends अगली और last trick आज की ये है कि एक वर्ड में हम याद कर लेंगे सारे hormones को जिनका action memory gland पर होता है तो friends वो magical word है hopp इस simple से वर्ड से आप याद कर लेंगे सारे hormones को जो memory gland पर act करते हैं तो चलिए relate करते हैं इस वर्ड से hormones को तो hopp के H से होगा HPL means human placental lactogen, O say oxytocin, P say progestron, E say estrogen और last में P say prolactin तो ये वो पांच hormone है जो memory gland पर act करते हैं ओके friends तो नीचे comment करके ज़रूर बताईएगा कि मैं next short trick किस topic पर बनाऊ and I will make it for you guys because you guys are awesome and bye-bye friends and best of luck from knowledge cloud